Hi friends, welcome to my YouTube channel. कई बार हमारे साथ ऐसा होता है ना कि शाम होती ही हमें भूख लग जाती है और फिर मन करता है कि क्यों ना बाहर से मंगवाया जाए। तो हम घर पे ही एक ऐसा नाश्ता बना के तैयार करें जो फटाक से बन के तैयार हो जाए और खाने में भी ये टेस्टी हो। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने 200 ग्राम के करीब मटर ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्सर जार में डालेंगे और इसे दरदरा सा हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमने गैस को ऑन करके तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल गर्म है तो हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें दो बारीक कटा हुआ प्याज और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसे हम चलाते हुए दो मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमने इसे एक से दो मिनट के लिए प्याज को फ्राई कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें मटर डालेंगे जो हमने दरदरा सा पीस के रखा था ना, और इसे भी प्याज के साथ मिक्स करते हुए हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस को स्लो रखें और स्लो आंच पे इसे दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लें। तो इसे चलाते रहे, नहीं तो ये चिपक जाएगा। तो इसे चलाते हुए हमें तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करना है। अब हम इसमें आधी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे। अब हम इसे मिक्स करते हुए इसे दो मिनट के लिए स्लो आंच पे ही फ्राई करेंगे ताकि मसाले का जो कच्चापन है ना वो चला जाए। तो इसे चलाते रहें। तो मटर को हमने तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी के करीब पानी लिया है। इसे हम मिला लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो देख सकते हैं इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें एक गाजर जिसे हमने छोटे टुकड़ों में कट किया है वो डालेंगे। आप चाहे तो गाजर को ग्रेट भी कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई हरी प्याज डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसमें उबाल आने देंगे। तो देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। तो इसे हल्का सा चला लेते हैं। तो इसे हल्का सा मिलाने के बाद अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। तो यहाँ पे हमने आधी कटोरी के करीब चावल का आटा लिया है। दो चम्मच हम सूजी डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। तो इसे तब तक चलाते रहें जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। तो चावल का आटा बहुत ही जल्दी पानी को सोख लेगी, तो इसे चलाते रहे। तो इसे चलाते हुए हम इसे डो की तरह बना लेंगे। तो देख सकते हैं ये डो की तरह हो बन गया है।
तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद भी हमें इसे एक मिनट के लिए चलाना है, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। तो बस अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो डो हमारा ठंडा हो गया है तो हम हल्का सा हाथों में तेल लगाएँगे और हम इसे टिक्की की तरह बनाएँगे। तो हम हल्का सा हाथों में तेल लगाएँगे, थोड़ी सी लोई तोड़ेंगे और इसे हाथों से अच्छे से गोल करके हम टिक्की का आकार देंगे। आप इसमें मनपसंद से कोई भी दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो मैं इसे टिक्की की तरह ही बना रही हूँ। तो इसे हाथों से अच्छे से चिकना कर दीजिए ताकि ये इसमें क्रैक ना रहे। तो इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है। तो हाथों से ऐसे गोल करते हुए टिक्की की तरह बना के तैयार कर लीजिए और इसे प्लेट में रखते हैं। तो देख सकते हैं हमने बहुत सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो तेल गर्म होने के लिए हमने रख दिया है, तेल गर्म है। तो गैस को अब मीडियम कर देंगे और हम इसमें एक एक करके नाश्ते को डालेंगे। तो तेल में एक बार में जितना नाश्ता आए उतना डालें। एक साइड से इसे दो मिनट के लिए फ्राई करने के बाद हम इसे पलट देते हैं और दूसरी साइड से भी हम दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो दूसरी साइड से भी दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है तो इसे एक बार हम पलट देते हैं फिर से। तो इसे ऐसे एक से दो बार पलट पलट के हम फ्राई कर लेंगे ताकि अंदर तक ये पक जाए। तेज आंच पे फ्राई ना करें, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और नीचे से ये कच्चा रह जाएगा। तो नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो सारे नाश्ते को प्लेट में निकाल लीजिए और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो लीजिए मटर का गर्मा गर्म नाश्ता बन तैयार है। देखा आपने कितना आसान है बनाना, आठ से दस मिनट में ही बन के तैयार हो जाएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।